गुजरात में विधानसभा चुनाव की जो बिगुल बज चुकी है और सारी पार्टियां तैयारी में लगी हुई हैं। गुजरात लगातार लगभग 27 साल से बीजेपी की कब्जा है और aam admi party इस बार दमखम भरने में लगा हुआ है। उसी के पीछे कांग्रेस भी है, लेकिन हमारे साथ हैं यहाँ पे बनारस के कांग्रेस के लोग हैं, पदाधिकारी हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार जो चुनाव होगा गुजरात में क्या स्थिति रहेगी कांग्रेस की, aam admi party की, खासकर बीजेपी की। तमाम लोग हैं यहाँ पे और इस पे चर्चा होगा जो चुनाव है गुजरात में। ये बताइए कि चुनाव होने जा रहा है, दिसंबर माह में चुनाव है, क्या स्थिति रहेगी कांग्रेस की?
देखिए, 182 सीट में से 120 सीट कांग्रेस इस बार लाने जा रही है। जिस हिसाब से हमारे युवा नेता rahul gandhi जी दमखम के संग आप देख रहे हैं कि पैदल मार्च निकाले पड़े हुए हैं, पूरी जनता कांग्रेस के साथ है इस बार, क्योंकि वो जुमलेबाजी उसमें बहुत परेशान हो चुकी है। उसमें होता ना बोया पे क्या कहते हैं, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से पाए। जो देश की हमारी 125 करोड़ जनता है वो बबूल का पेड़ बो दी है। इसके चलते जनता बहुत परेशान है, बहुत दुखी है, बहुत महंगाई को लेकर के, डीजल पेट्रोल को लेकर के, बिजली बिल को लेकर के, पेट्रोल को लेकर के, राशन को लेकर के, सारी चीज़ों से परेशान है वो। तो इस बार जनता की आंखें खुल चुकी है और जो अंधभक्त हैं उनकी भी आंखें अब धीरे धीरे खुलना शुरू हो गई है। अब मेरी भी कल एक अंधभक्त से मुलाकात हुई, रोड पे वो अपनी बाइक को ढकेलते जा रहा था, पीछे उसके भाजपा का लोगो लगा था। हमने पूछा क्या हुआ भाई, कहते थे ना कि 500 होगा तब भी तेल डलाएंगे लेकिन वोट मोदी जी को देंगे। कह रहे हटावा एदा पारी हम लोग मोदी जी को वोट न दे भैया, एदा पारी हम लोग कांग्रेस को वोट दे। केंद्र में कांग्रेस रहल तो बहुत खुशहाल जीवन रहल, सब कुछ अच्छे से हमारा बीतत रहल, लेकिन आज हम बहुत परेशान हो गए हैं। तो जनता पूरे मूड बना ली है। गुजरात चुनाव में भी इस बार 120 सीट कांग्रेस की आनी तय है, दमखम के संग आनी तय है और श्योरिटी है कि आएगी ही। और 2024 में भी कांग्रेस केंद्र में आ रही है।
इतना आप कॉन्फिडेंट के साथ बोल रहे हैं, aam admi party की क्या स्थिति रहेगी, क्योंकि दिल्ली में और पंजाब में उसका सरकार बना हुआ है।
देखिए, aam admi party भाजपा का जिस तरीके से AIM agent है, उसी तरीके से aam admi party भी एजेंटों की तरह काम कर रही है। मैं आपको इसलिए कह सकता हूं क्योंकि जो गोदी मीडिया है वो बार बार aam admi party को दिखाती है। जैसे अभी राज्य विधानसभा की चुनाव थी तो बार बार अखिलेश को दिखा रही थी, उसी तरीके से केंद्र में बार बार वो आम आदमी को पार्टी को ला करके जनता को भ्रमित करना चाहती है। लेकिन जनता पूरी तरीके से समझ गई है, aam admi party को भी गुजरात में नकार दिया जाएगा।
ठीक है, ये बताइए कि इस बार जो चुनाव होने जा रहा है दिसंबर माह में होगा, गुजरात में फिर क्या बीजेपी वापस आ पाएगी या कांग्रेस कब्जा कर पाएगी या aam admi party अपना पैठ बना पाएगी?
देखिए, हम आपके पहले बता दें कि जैसा आपने कहा कि हमारे साथ कुछ कांग्रेस के लोग हैं, तो ठीक है, हम भी कांग्रेस के हैं, यहाँ के जिला अध्यक्ष भी हैं यूथ कांग्रेस के।
तो जाहिर सी बात है लोगों को लगेगा कि हम कांग्रेस की बात कर रहे हैं। लेकिन मैं एक बात लोगों से पूछना चाहता हूँ कि 2014 में के पहले यूपीए की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, और आज लगातार 8-9 सालों से बीजेपी की सरकार है। तो जब चुनाव होता है और मतदाता अपना मत देने जाता है तो दो चीज़ों का कंपैरिजन करता है कि हमने क्या पाया और क्या खोया। क्या आपको लगता है गुजरात या देश की वो गरीब जनता, उनको महंगाई से निजात मिल गई, बेरोजगारी से निजात मिल गई, या भ्रष्टाचार मुक्त देश हो गया? आज आप देख रहे हैं कि लगातार महंगाई बढ़ती जा रही है, कंटिन्यू, रोजगार के साधन कहीं नहीं है। आज 10,000 की नौकरी के लिए दर दर युवा ठोकर खा रहे हैं और स्थिति यह है कि इस महंगाई के दौर में 20,000 में भी घर के खर्चे नहीं चल सकते, मैं दावे के साथ कहता हूँ। तो सरकार ने क्या उसका व्यवस्था कोई किया? जब नहीं किया तो बात यह आती है कि सरकार के खिलाफ मतदाता वोट करेंगे, तो वोट करेंगे तो कहाँ करेंगे और क्यों करेंगे? जब सवाल ये आता है तो जब तुलनात्मक दृष्टि से आप देखेंगे तो ये सभी लोग, मैं सभी पार्टियों की बात करता हूँ जो क्षेत्रीय दल के रूप में है, आज प्रदेश में किसी सरकार बना भी लेते हैं तो केंद्र में जा कर के इसी भाजपा के सामने घुटने टेकने का काम करते हैं। एक कांग्रेस ही पूरी देश में ऐसी पार्टी है जो 1-to-1 BJP के साथ फाइट करके सेंट्रल से लेकर प्रदेश तक लड़ने का कार्य करती है। तो जाहिर सी बात है कि अपनी जनता ऑप्शन देखेगी कांग्रेस को इस रूप में। दूसरी बात, आज के समय में बीजेपी के अगेंस्ट वहाँ सबसे ज़्यादा विधायक कांग्रेस के हैं, सिटिंग विधायक। तो ये पूरा जो समीकरण है वो स्पष्ट दर्शाता है कि जनता जब बीजेपी के खिलाफ वोट करने जा रही है, मतदाता बीजेपी के खिलाफ मत देने अपना जा रहे हैं, बेरोजगारी के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ, तो कांग्रेस को ही देगा। और कांग्रेस को उसने देखा है जन्म से लेकर मृत्यु तक गरीबों के लिए कांग्रेस ने जो योजनाएं बनाई है, आप जन्म पे देख लीजिए, जन्म के समय जो गांव में नर्सों की व्यवस्था है वो कांग्रेस की योजना है। उसके बाद मुफ्त शिक्षा का अधिकार कांग्रेस ने लाया था, मिड डे मील में भोजन कांग्रेस ने लाया था। आज स्कॉलरशिप जो मिलता है बीए से लेके एमए से लेके बीटेक से लेके बड़े बड़े यूनिवर्सिटियों में प्रोफेशनल कोर्सों में, वो कांग्रेस ने दिया था। उसके बाद जो नौकरियां मिलती थी हर साल रेलवे में, हर साल तमाम विभागों में, वो कांग्रेस देती थी। ये बीजेपी ने नहीं दिया है। बीजेपी ने किया क्या है गरीबों के लिए बता दे। जन्म से लेके मृत्यु तक इतिहास उठा के देखेंगे तो कांग्रेस की ही योजना आज गरीबों के काम आ रही है। यदि वो योजनाएं बंद हो जाएं तो आज ये गरीब जनता दर दर की ठोकरें खाएगी और कहीं कोई पूछने वाला नहीं है। ये पूंजीपतियों का एक सरकार है, कॉरपोरेट घराने का सरकार है। कुछ चंद पूंजीपति अडानी अंबानी जैसे कॉरपोरेट सिंडिकेट बना के सरकार चला रहे हैं और हजारों करोड़ रुपए लूट रहे हैं सरकार से, और वही फिर चुनाव में बीजेपी के ऊपर खर्च करके, विधायकों को खरीद करके इनका एक मकसद है सत्ता को पाना, सरकार को पाना और देश को लूटना। जनता गरीब है, मर रही है, उससे कोई मतलब नहीं है। चुनाव आएगा तो भरपूर जनता को प्रलोभन देंगे, अनाज बांटेंगे, पैसे खिलाएंगे और वोट लेंगे, मत अपना लेकर के सरकार बना के चले जाएंगे। जनता अब ये समझ चुकी है, कोई भी व्यक्ति झूठ पर एक बार विश्वास करता है फिर उसको लगता है नहीं यार एक बार और देखे शायद सच निकल जाए, लेकिन आज झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ लगातार बीजेपी के लोग और बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व माननीय प्रधानमंत्री जी तक झूठ पे झूठ की जो पुलिंदा बांधे जा रहे हैं, गरीब जनता मरी जा रही है। निश्चित तौर पे गुजरात का चुनाव हो, किसी अन्य प्रदेश का हो या सेंट्रल गवर्नमेंट का चुनाव हो, जनता मन बना चुकी है कि हमें पुरानी कांग्रेस की सरकार चाहिए, असली गरीबों की और जनता की हितैषी कांग्रेस ही है, ये तय हो चुका है।
ठीक है, ये बताइए कि जिस तरीके से लगातार ये आ रहा है कि इस सरकार ने रोजगार नहीं दिया, महंगाई चरम पे है, फिर भी देखा जा रहा है कि सरकार बनाने में बीजेपी की अहम भूमिका और हर जगह पे इनकी सरकारें बनती नज़र आ रही हैं।
देखिए, 2014 के चुनाव में जिस उम्मीद के साथ जनता ने उनको चुनने का काम किया था, बहुत उम्मीद के साथ, झूठ का समुंदर एक आया था और जनता उसमें बह गई थी और बीजेपी की पूर्व बहुमत की सरकार बनी थी। 2019 में फिर से इनकी सरकार बनी, जनता ने फिर से एक बार भरोसा किया। 2022 मार्च 2020 को कोरोना काल की पहली बंदी हुई थी और माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक ऐलान किया था कि पूरे देश के लोग घंटा और घड़ियाल बजाएंगे। उस समय कोई भाजपा, सपा, कांग्रेस, बसपा नहीं देख रहा था, हर एक व्यक्ति घंटा और घड़ियाल बजाने का काम किया था। मालूम है उनका घंटा घड़ियाल बजवाने का क्या मकसद था? मैं आपको बताता हूँ। वो घंटा घड़ियाल इसलिए बजवाने का काम किए थे कि उनको अन्य देशों को दिखाना था ये देश की जनता मेरी गुलाम है, मोदी जो कहता है इस देश की जनता करती है। मैं भी बजाया था। मालूम है क्यों बजाया था? मैं कांग्रेसी हूँ, मजबूरी में मैं बजाया था कि हमारे बगल का पड़ोसी ये ना कहे कि ये देश विरोधी है, इसलिए मैंने बजाया था। अब आ जाइए आप 15 अगस्त, 13 अगस्त, 15 अगस्त को, 13 से लेकर 15 अगस्त इन्होंने झंडा अभियान किया। आप मीडिया बंधु लोगों ने पूरे देश को दिखाया कि हर घर पे झंडा। मैं भी अपने घर पे झंडा फहराया था, लेकिन झंडा फहराने का एक मकसद होता है, सुबह फहराइए, शाम को उसको लपेट के अच्छे से रख दीजिए। आज भी मैं घूम रहा हूँ कई जगह झंडा फटा हुआ है और झंडा लगा हुआ है, लेकिन आप भी मीडिया बंधु उस झंडे को नहीं दिखाने का काम कर रहे हैं। उनको यही दिखाना था, देश में बड़वाई लूटना था कि हमारी देश की जनता ये गुलाम है, मोदी जो कहता है इस देश की जनता करती है। और देश में बड़ा बड़वाई लूटते हैं विदेश में ये कि मोदी मोदी मोदी। इस बार आपको लिखित ले लीजिए, राजनीति करना छोड़ दूंगा। गुजरात नहीं, 2024 में भी पूर्व बहुमत की सरकार कांग्रेस की बनने जा रही है और बीजेपी की सफाया होगी।
ठीक है, तो यहाँ पे तमाम लोग थे और सीधे तौर पे ये ठप्पा लगा दिए हैं कि इस बार गुजरात में बीजेपी की सरकार नहीं बनेगी। और बनारस के जो अंदाज में बताए हैं कि 2024 में भी पूर्ण बहुमत की सरकार बीजेपी नहीं बनाएगी, लेकिन पूर्ण बहुमत में कांग्रेस जरूर बनाने जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बनारस की जनता कह रही है। लगातार ये ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट हम दे रहे थे। हमारे साथ बने रहिए News Bucket के साथ में, दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे YouTube channel को तुरंत सब्सक्राइब करें।